नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका India Public Khabar में और मैं हूँ अजय सिन्हा। दोस्तों, राजनीतिक दलों के नेता हों या प्रवक्ता, सब एक दूसरे पर बयानबाजी करते हैं, एक दूसरे के खिलाफ बयान देते हैं। सोशल मीडिया का जमाना है तो ट्वीट्स भी करते हैं और इंटरव्यू में भी जाते हैं तो एक दूसरे पर बयानबाजी करते हैं। लेकिन दिलचस्प मामला तब हो जाता है जब किसी नेता के बयान का जवाब कोई एक अधिकारी दे दे, और अधिकारी कोई छोटा मोटा अधिकारी नहीं बल्कि किसी जिले का जिला अधिकारी। सवाल तब खड़े होने लगते हैं और वैसे भी आरोप लगाए जाते हैं विपक्ष के द्वारा सत्ताधीन सरकार पर कि वो अधिकारियों को अपने पक्ष में लेके काम करवाती है, अधिकारी सत्ताधारी दल के इशारे पर काम करते हैं, तमाम तरह के आरोप लगते हैं। लेकिन खुद किसी जिले के जिला अधिकारी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से कोई ऐसा बयान दूसरे दल के राजनीतिक नेता पर आ जाए जो अपमानजनक भी हो और जो राजनीति में भूचाल लाने वाला भी हो, तो सवाल खड़े होना और प्रदेश की राजनीति में हड़कंप मचना ये जो है साधारण सी बात हो जाती है। अब ऐसा ही एक बयान noida यानी gautam budh nagar के जिला अधिकारी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल की तरफ से आया, जिसके बाद हड़कंप मच गया। दरअसल हुआ क्या? हुआ ये कि congress पार्टी की प्रवक्ता supriya shrinate एक इंटरव्यू के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जुबानी हमला करती हैं और इस इंटरव्यू की क्लिप वो अपने सोशल मीडिया की साइट ट्विटर हैंडल पर पोस्ट करती हैं और लिखती क्या है वो मैं आपको बताता हूं। supriya shrinate लिखती हैं कि इतिहास बदला नहीं जा सकता है, इतिहास रचा जाता है। नरेंद्र मोदी को इतिहास कैसे याद रखेगा ये वो जानते हैं, इसलिए परेशान है। दोस्तों, इस ट्वीट में ऐसा कुछ खास नहीं है। supriya shrinate bjp के खिलाफ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ बयानबाजी करती रहती हैं क्योंकि congress की प्रवक्ता हैं, वही उनका काम है और राजनीतिक दलों के प्रवक्ताओं का काम होता है कि वो एक दूसरे के जो विरोधी दल हों उनके नेताओं पर टिप्पणी करें, उनके नेताओं पर बयान जारी करें, उनका जो है विरोध करें। तो supriya shrinate ने भी वही किया। लेकिन दिलचस्प मामला तब हो गया जब supriya shrinate के ट्वीट पर कमेंट्स में एक ऐसा कमेंट आया जो लोग पढ़कर चौंक गए, supriya shrinate भी चौंक गई, क्योंकि वो कमेंट किसी साधारण व्यक्ति के ट्विटर हैंडल से नहीं आया था बल्कि noida यानी gautam budh nagar के जिला अधिकारी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से आया था। और लिखा क्या था वो भी मैं आपको बता देता हूं।
डीएमजीबी नगर स्लैश noida, ये ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है dm noida का। उसके, उनके जो ट्विटर हैंडल से ट्वीट आया था उसमें लिखा था, अरे तुम अपनी और अपने पप्पू के बारे में सोचू सोचू। मैं जो बोल रहा हूं उस पर गौर करिएगा, उन्होंने सो, सोचने को या सोचो को सोचू लिखा। अब इस ट्वीट आने के बाद से हड़कंप मच गया। फिर supriya shrinate ने फिर एक और ट्वीट किया और उस ट्वीट को, यानी dm noida की ट्वीट को हाईलाइट करते हुए लिखा कि ये dm noida है, पूरे जिले की जिम्मेदारी है। देश के नेता विपक्ष Rahul Gandhi के बारे में इनकी भाषा और विचार जरूर देखे जाएं। साफ है प्रशासनिक अमले में संघियों की भरमार है और अब वो संवैधानिक पद पर बैठकर नफरत को हवा दे रहे हैं। अब जब ये मामला बढ़ा और supriya shrinate ने कहा कि भाई इस ट्वीट को लेकर मैं एक्शन लूंगी, तब उसी ट्विटर हैंडल से, यानी जो dm noida का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, उससे कई ट्वीट सामने आए और ये बताया गया, ये सफाई सामने आई कि ये ट्वीट डीएम ने नहीं किए हैं, बल्कि ये ट्वीट किसी असामाजिक तत्व ने किए हैं और बाकायदा उस असामाजिक तत्व के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज हुई। एफआईआर की कॉपी भी है और एफआईआर में क्या लिखा हुआ है वो भी मैं आपको बता देता हूं। <clears throat> एफआईआर में लिखा है, सेवा में थाना अध्यक्ष सेक्टर 20 noida gautam budh nagar, विषय एफआईआर दर्ज कराए जाने के संबंध में महोदय अवगत कराना है कि जिलाधिकारी gautam budh nagar के X ID DMGB Nagar slash Noida पर शासकीय सूचनाओं कार्यों के संबंध में अधोहस्ताक्षरित के माध्यम से सूचनाएं डाली जा रही हैं। आज दिनांक तेरह नौ यानी तेरह सितंबर 2024 की सायंकाल किसी असामाजिक तत्व द्वारा dm gautam budh nagar की आईडी हैक कर दुरुपयोग करते हुए अभद्र राजनीतिक टिप्पणी कर डाली गई, जो कि नितांत आपत्तिजनक है। उपरोक्त है अनुरोध है कि उक्त के संबंध में तत्काल सुसंगत धाराओं में एफआईआर दर्ज करते हुए आवश्यक वैधानिक कार्रवाई करना सुनिश्चित करें। और साथ ही एक और ट्वीट किया गया, ट्वीट्स तो कई किए गए थे, एक और ट्वीट किया गया, उस ट्वीट उस ट्वीट में क्या लिखा है dm noida की तरफ से, किसी असामाजिक तत्व द्वारा dm gautam budh nagar की आईडी का दुरुपयोग करते हुए गलत टिप्पणी डाली गई है, जिसे गंभीरता से लेते हुए तत्काल एफआईआर दर्ज कराते हुए विधिक कार्रवाई की जा रही तथा गलत ट्वीट टिप्पणी की साइबर सेल द्वारा जांच की जा रही है।
यानी सीधे तौर पर यह बात सामने निकल कर आई, ये टिप्पणी जो है वो gautam budh nagar के जिलाधिकारी ने नहीं की है, उनके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से जरूर हुई है, लेकिन किसी असामाजिक तत्व ने की है जिसके खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। लेकिन अब चूंकि तीर कमान से निकल गया था तो उस पर चर्चा भी होनी थी। आप जानते हैं सोशल मीडिया का जमाना है, जैसे ही चीज सोशल मीडिया पर सामने आती है लोग अपनी भी राय देते हैं, विरोध में भी पक्ष में भी। अच्छा, मैंने जो कहा था ट्विटर जो ट्वीट किया गया था Rahul Gandhi को लेकर, जो आपत्तिजनक ट्वीट था, उसमें जब मैंने सोचू कहा था तो जाहिर सी बात है जब जिलाधिकारी अगर ट्वीट करेगा तो जिलाधिकारी कोई छोटा पद नहीं होता है, बहुत बड़ा पद होता है, आईएएस होता है, बहुत पढ़ लिख कर वो सिविल सर्विसेज का एग्जाम देकर जो है जिलाधिकारी बनता है। अब जाहिर सी बात है कि जिसने किया है उसकी जो लिखने का तरीका था वो किसी बहुत ज्यादा पढ़े लिखे व्यक्ति का तो नहीं लगता है। बहरहाल ये जांच का विषय है, किसने किया वो चीज सामने निकल कर आएगी, क्योंकि अब जिलाधिकारी का मामला है तो पुलिस भी, साइबर सेल भी इसमें गंभीरता से इस चीज को ले रही होगी। अब सबसे बड़ी बात क्या है कि लोगों ने भी इस पर ट्वीट किए। लोगों ने क्या ट्वीट किए? खुरपेच नाम के एक ट्विटर यूजर ने लिखा, सर हैकर के पकड़े जाने का मैं फॉलो अप लेता रहूंगा और आपको रिमाइंड कराता रहूंगा। देवेश यादव नाम के ट्विटर यूजर लिखते हैं, अरे सर जी अब ऐसा असामाजिक तत्व आपकी एडमिन टीम में कोई होगा, खैर आपको पता भी होगा कि किसने किया है। अब मैटर इतना ज्यादा फैल गया है कि एफआईआर का दिखावा करना ही पड़ेगा, यानी देवेश यादव आरोप लगा रहे हैं। नरेश नौटियाल हैं, उन्होंने ट्वीट किया, मान्यवर ये अत्यंत गंभीर विषय है, आम जनमानस के साथ इस प्रकार की घटनाएं दुर्भाग्यपूर्ण हैं, परंतु यदि एक जिलाधिकारी की आधिकारिक पहचान के साथ ऐसी अनियमितता की जाती है तो ये एक अत्यंत गंभीर और दंडनीय अपराध की श्रेणी में आता है। ऐसी परिस्थिति में यह अपराध न केवल कानूनी रूप से कठोर दंड का पात्र है, बल्कि प्रशासनिक व्यवस्था में अनुशासनहीनता का स्पष्ट उदाहरण भी है, जिसे गंभीरता से संज्ञान में लिया जाना आवश्यक है। वहीं अश्विनी यादव नाम के एक ट्विटर यूजर वो लिखते हैं, जिसको आपने हैंडल की जिम्मेदारी दी थी उसका नाम सहित सब बताइए ना, ताकि पता चले कि कौन नफरत भरा आदमी ये सब लिख रहा है, कार्रवाई तो जरूरी है। दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि जो ये ट्वीट किया गया वो बेहद आपत्तिजनक है, क्योंकि Rahul Gandhi देश के बड़े नेता हैं, नेता प्रतिपक्ष हैं लोकसभा में, और किसी के लिए इस तरह के शब्दों का प्रयोग ट्वीट करके करना, वो भी इतने बड़े अधिकारी के ट्विटर हैंडल से, ये अपने आप में आपत्तिजनक, अपमानजनक तो है ये। साथ में सवाल ये खड़े होते हैं कि आखिर कैसे जिला अधिकारी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल को हैक किया गया। दोस्तों सबको पता है कि इस समय साइबर अपराध बढ़ता जा रहा है, लोग डिजिटल अरेस्ट हो रहे हैं, उनसे कितनी कितनी वसूली की जा रही है। ऐसे में जब जिला अधिकारी के ट्विटर हैंडल को ही हैक कर लिया जाता है तो फिर आम आदमी के सोशल मीडिया साइट्स हो, चाहे उनके बैंक अकाउंट्स हो, उस पर कैसे जो है हैक करने पर रोक लगेगी, ये सवाल बड़ा खड़ा होता है। बहरहाल यहां यह भी बताना जरूरी है, देखिए मैंने पहले ही कहा था कि जो जिलाधिकारी हैं, जिलाधिकारी जो हैं वो आईएएस अधिकारी हैं, बड़े अधिकारी हैं, और मैंने ये बात बताई थी कि जो भाषा लिखी गई है, जो तरीका है, जो मैंने सोचू कहा था शब्द, वो बताता है कि जिसने भी ये ट्वीट किया है वो बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं है। जांच के बाद पता, पता चलेगा। अब और IIT Indian Institute of Technology Kanpur से पढ़े, यानी बेहद पढ़े लिखे अधिकारी हैं, सिविल सेवा को क्रैक किया, कई जिलों के जिलाधिकारी रहे। इस समय noida अति महत्वपूर्ण जिला है, दिल्ली से सटा हुआ, वहां के जिलाधिकारी हैं। उनके ट्विटर हैंडल से, ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से इस तरह की टिप्पणी की जाती है। अब सबसे बड़े सवाल तो यही खड़े होते हैं कि कौन ऐसा हैकर है, कौन वो असामाजिक तत्व है जिसने जिलाधिकारी के ही ऑफिशियल ट्विटर हैंडल को हैक कर लिया। बहरहाल विपक्ष को एक मौका मिल गया, क्योंकि विपक्ष लगातार ये आरोप लगाता रहता है कि जो सरकार है, विपक्ष में देखिए चाहे कोई भी हो, चाहे किसी राज्य में या केंद्र में bjp विपक्ष में हो, सपा विपक्ष में हो, congress विपक्ष में हो या कोई अन्य दल विपक्ष में हो, वो सत्ताधारी दल पर ये आरोप जरूर लगाते हैं कि अधिकारियों को अपने हिसाब से, अपने हिसाब से सरकार यूज कर रही है, काम करवाती है। वहीं इस बीच जब इस तरह का ट्वीट आता है तो congress को एक बड़ा मौका मिल गया है कि वो bjp की सरकार पर हमला कर सके और ये दिखा सके कि किस तरह से अधिकारी जो है वो अपना काम छोड़कर bjp के पक्ष में, congress के खिलाफ, उनके नेता Rahul Gandhi के खिलाफ टिप्पणी कर रहे हैं। बहरहाल noida के यानी gautam budh nagar के जिलाधिकारी की तरफ से साफ हो चुका है कि ट्वीट उन्होंने नहीं किया था, बल्कि ये किसी असामाजिक तत्व का यानी किसी हैकर का काम है जिसने इस तरह का ट्वीट किया। उसमें जांच की जा रही है और जो भी दोषी पाया जाएगा उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। लेकिन बहरहाल इस प्रकरण में एक चीज साफ हो गई कि congress को एक मौका मिल गया bjp सरकार पर हमला करने का और ये बताने का कि भाई देखो किस तरह से अधिकारी जो है वो bjp सरकार के पक्ष में यानी विपक्ष के विरोध में इस तरह के ट्वीट कर रहे हैं। कुल मिला के देखने वाली बात यह होगी कि अब सामने क्या निकल के आता है, कौन इसमें दोषी है, किसने ये ट्वीट किया। और सवाल ये भी खड़े होते हैं कि जब जिलाधिकारी का ट्विटर, ऑफिशियल ट्विटर हैंडल कोई हैक कर सकता है, कोई असामाजिक तत्व उनके ट्विटर हैंडल से इस तरह की आपत्तिजनक पोस्ट कर सकता है, तो आज के समय में साधारण व्यक्ति यानी आम नागरिकों के जो सोशल साइट्स हैं, चाहे वो ट्विटर हो, चाहे फेसबुक हो, चाहे अन्य साइट्स हो, और साथ ही जो उनके अकाउंट्स हैं, चाहे बैंक बैंक अकाउंट्स हो, उनकी सुरक्षा कैसे सुनिश्चित की जाएगी। बाकी दोस्तों, इस पूरे मामले पर आपका क्या कहना है, क्या मानना है, कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। जय हिंद।